नमस्कार, Hindi Highway में मैं डॉक्टर यू एस प्रसाद आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आपको याद होगा कि अपने पिछले वीडियो में मैंने आपसे ये कहा था कि मेरा अगला वीडियो कीरत बारी के बारे में होगा। तो आज का वीडियो उसी कीरत बारी के बारे में है और इसमें मैं कीरत बारी का चरिचित्रण करने जा रहा हूँ। आपने दीपदान एकांकी तो पढ़ा ही होगा और मुझे ऐसा लगता है कि जब पहली बार आपने दीपदान एकांकी को पढ़ा होगा तो आपको लगा होगा कि कीरत बारी इस एकांकी का एक अत्यंत ही साधारण पात्र है, क्योंकि उसका काम तो महल के जूठे पत्तलों को उठाना है। लेकिन वास्तविकता ऐसी नहीं है। वास्तविकता तो ये है कि कीरत बारी न अपने आप में एक आदर्श व्यक्ति है, देशभक्त है, बलिदानी है, बल्कि वह जिस बारी समाज से अपना संबंध रखता है उस बारी जाति या उस बारी समाज का भी एक गौरवमय इतिहास रहा है। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि जब हम पन्ना धाय के बलिदान को याद करते हैं तो हमें यह भी याद रखना चाहिए कि यदि कीरत बारी ने पन्ना धाय की मदद न की होती तो शायद पन्ना धाय अपने पुत्र का बलिदान देकर भी कुंवर उदय सिंह के प्राणों की रक्षा न कर पाती। तो इस दृष्टिकोण से अगर देखें तो कीरत बारी का स्थान इस एकांकी में बड़ा ही महत्वपूर्ण है और पन्ना धाय के बाद वह दूसरा महत्वपूर्ण व्यक्ति है। आइए इस कीरत बारी की चारित्रिक विशेषताओं को देखने के लिए हम इस वीडियो को देखें और इन सारी महत्वपूर्ण बातों को जानने के लिए आप मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। कीरत बारी डॉक्टर रामकुमार वर्मा की एकांकी दीपदान का पात्र है। इस एकांकी में वह गौण पात्र होते हुए भी इतनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है कि पन्ना धाय के बाद दूसरा महत्वपूर्ण पात्र बन जाता है। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है कि कीरत बारी जाति का है। बारी उसका उपनाम है, उपनाम जिसे आप अंग्रेजी में टाइटल कहते हैं। बारी जाति का अपना एक गौरवमय इतिहास है। आगे बढ़ने से पहले मैं इस बारी जाति के गौरवमय इतिहास के बारे में थोड़ी जानकारी आपके साथ साझा करना चाहूँगा।
इस जाति का उल्लेख कई धार्मिक ग्रंथों में हुआ है। रामचरितमानस में तो इसका उल्लेख किया ही गया है, अन्य कई धार्मिक ग्रंथों में भी इसका उल्लेख है। बारी जाति का नामकरण संस्कृत के वारी से किया गया है, जिसका अर्थ होता है पानी। पौराणिक कथाओं में बारी को सारस्वत पंडित के रूप में भगवान श्री राम के समय से ही जाना जाता था, जो उनके लिए भोजन बनाया करते थे। राम और रावण के युद्ध में इसी बारी जाति ने अजेय माने जाने वाले रावण के पुत्र नरांतक का वध भी किया था। बदलते सामाजिक परिवेश में बारी सिसोदिया राजपूत समाज में शामिल हो गए। मध्य युग तक आते आते ये राजपूत जाति के रूप में जाने लगे। आल्हा उदल के प्रसिद्ध सेनापति के रूप में बारी के नाम का उल्लेख है और वह नाम है रूपन बारी। आल्हा में इस बात का उल्लेख मिलता है कि रूपन बारी के सहयोगियों को अपनी हत्या किए जाने के भय से कई वर्षों तक जंगलों में रहकर अपना जीवन बिताना पड़ा। उसी समय बारी जाति के लोगों ने अपनी जीविका को चलाने के लिए पत्तल बनाने का व्यवसाय शुरू किया था। जब भी ज़रूरत पड़ी, धर्म और राष्ट्र की रक्षा में बारी समाज के लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सेदारी निभाई है। प्रस्तुत एकांकी यानी दीपदान एकांकी में कीरत बारी का प्रवेश तब होता है जब बनवीर कुंवर उदय सिंह की हत्या की साजिश कर रहा था। सिपाहियों का महल के बाहर पहरा लगा दिया गया था कि कोई बाहरी आदमी प्रवेश न कर सके। सिपाही कीरत बारी को महल के अंदर इसलिए आने देते हैं क्योंकि वह रोज जूठी पत्तलें उठाने आया करता था। कीरत बारी महल के अंदर आने पर पन्ना धाय को परिस्थिति के बारे में बताता है। पन्ना धाय उसकी बातों से और भी चिंतित हो जाती है तथा अपना उद्देश्य बताने से पहले कीरत बारी की परीक्षा लेना चाहती है कि वह जो काम कीरत बारी को सौंपना चाहती है, क्या उसमें कीरत बारी सफल हो पाएगा। वह कीरत बारी से पूछती है कि वह कुंवर जी को कितना प्यार करता है। उत्तर में कीरत बारी कहता है, अन्नदाता, प्यार कहने में जबान पर कैसे आवे, वो तो दिल की बात है, मौके पे ही देखा जाता है। और कहने को तो मैं कह ही चुका हूँ कि उनके लिए अपनी जान तक हाजिर कर सकता हूँ। अब पन्ना धाय को विश्वास हो जाता है कि कीरत बारी उसका काम कर सकता है। पन्ना धाय उसे कहती है कि कुंवर जी के लिए अपने प्राण देने का समय आ गया है। पन्ना धाय कीरत बारी से कहती है कि तुम बारी हो, तुम्हें बाहर जाने से कोई नहीं रोकेगा। तुम तो टोकरी में जूठी पत्तल उठा के जाते ही हो, तो तुम कुंवर जी को टोकरी में लिटाकर उन पर गीली पत्तलें डालकर महल से बाहर निकल जाओ। और हाँ, कुंवर जी को लेकर तुम बेरिस नदी के किनारे मिलना, वहाँ जहाँ शमशान है। कीरत बारी पन्ना धाय की आज्ञा का पालन करता है। जब कीरत बारी चलने लगता है तो पन्ना धाय उससे यह कहती है, तो जाओ कीरत, आज तुम जैसे एक छोटे आदमी ने चित्तौड़ के मुकुट को संभाला है, एक तिनके ने राज सिंहासन को सहारा दिया है, तुम धन्य हो। अब इस घटना के आधार पर हम यह कह सकते हैं कि यदि कीरत बारी ने पन्ना धाय का साथ ना दिया होता तो कुंवर उदय सिंह के प्राण की रक्षा नहीं हो सकती थी। उसने अपने प्राण की परवाह न कर कुंवर उदय सिंह के प्राण बचाए। अगर वह पकड़ा जाता तो वहीं पर उसका और कुंवर उदय सिंह दोनों के सिर को धड़ से अलग कर दिया जाता। इस प्रकार कीरत बारी ने जो काम किया वह उसे काफ़ी ऊंचा उठा देता है तथा वह एकांकी का गौण पात्र न रहकर महत्वपूर्ण पात्र बन जाता है। आज भी जब राजस्थान में पन्ना धाय के बलिदान के गीत गाए जाते हैं तो उसमें कीरत बारी का भी उल्लेख किया जाता है। निष्कर्ष रूप में हम यह कह सकते हैं कि कीरत बारी सच्चा देशभक्त, बलिदानी और वीर रूप में इस एकांकी में आया है। वह इस एकांकी का आदर्श पात्र है। अभी मैं दीपदान एकांकी के कीरत बारी का चरिचित्रण कर रहा था। न केवल कीरत बारी बल्कि बारी जाति के बारे में भी मैंने आपको अपने सामर्थ्य के अनुसार, अपने ज्ञान के अनुसार जानकारी देने का प्रयास किया है। उम्मीद है आपको यह वीडियो अवश्य ही पसंद आएगा। अगले वीडियो में मैं फिर आपसे मिलूँगा। तब तक के लिए आपसे विदा लेता हूँ। धन्यवाद।